यार मुझे नहीं लगता इससे अच्छी धांसू ऐप कोई होगी। दोस्तों, ये ऐप दम रखती है सिर्फ़ आधार कार्ड, पैन कार्ड पे पूरे 10 लाख का लोन देने की, लेकिन आपका प्रोफ़ाइल भी तो उतना अच्छा होना चाहिए। यहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर को ये देख पा रहे हो, चौंतीस हज़ार का लोन, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, आठ नहीं, दस नहीं, एक साल भी नहीं, पूरे चौबीस महीने यानी दो साल के लिए दिया है। चौंतीस हज़ार का लोन पूरे चौबीस महीने के लिए बिना किसी इनकम प्रूफ के, सिर्फ़ आधार कार्ड, पैन कार्ड पे, वो भी साढ़े छह सौ के CIBIL पे, और वो भी साढ़े तीन सौ का ब्याज आपको महीने का देना है, साढ़े तीन सौ का। अगर चौंतीस हज़ार रुपए आप ले रहे हो ना, तो साढ़े तीन सौ रुपए ही ब्याज के देने कोई बड़ी चीज़ नहीं है, समझ रहे हो? अब आप सोच रहे होगे तू हर बार की तरह फर्जी ऐप बताएगा, no CIBIL, no documentation, no income proof. नहीं, ये रियल ऐप है। और मैं आपको क्लियर कर दूँ, इस ऐप की दो दो पार्टनर हैं, एक तो एसबीएम बैंक है और एक आईआईएफएल फाइनेंस जो है ना वो खुद है। आईआईएफएल खुद एक ऐप भी है, लेकिन वो इसकी एनबीएफसी है, इसकी एनबीएफसी आईआईएफएल, तो उसने यहाँ पे आईआईएफएल ने यहाँ पे दिया है। अब ये कौन सी ऐप है जो चौंतीस हजार का लोन साढ़े छह सौ के CIBIL पे बिना किसी इनकम प्रूफ के सिर्फ़ आधार कार्ड, पैन कार्ड प्रोवाइड कर देती है। बैंक का स्टेटमेंट भी दिखा दूँगा, जो बैंक का मेल आया है बकायदा कि भैया इतना पैसा आपके अकाउंट में डाला जा रहा है। तो इस ऐप के बारे में जानने के लिए बकायदा live proof दिखाऊँगा, लाइव प्रोसेस भी दिखाऊँगा कैसे करना है। ऐसा कहोगे कि यार तू एडिट करके लेके आ गया, तू फर्जी वीडियो बना रहा है, तो आपको भी फटाक से लोन मिल जाएगा। आप भी लोन लेना चाहते हैं इस ऐप से तो एक काम कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। दोस्तों एक चीज और, मेरा टेलीग्राम पे चैनल है at the rate Vinay LLB zero, उसको भी सब्सक्राइब करो। टेलीग्राम पे जाना, ये आईडी डालना VinayLLB जीरो करके दिया पूरा at the rate Vinay LLB zero आपको मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे रखा है, डायरेक्ट उस पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम को। तो चलिए बिना समय गवाए मैं आपको यहाँ पे लोन डिटेल शेयर करता हूँ। उससे पहले ध्यान रखें, लोन तब ले जब आप चुकाने में सक्षम हो, अदरवाइज बिल्कुल भी ना ले। फर्जी हो चाहे एनबीएफसी हो, आपकी जिंदगी के साथ खिलवाड़ कर देंगे। रिकवरी कॉल्स इतनी आएँगे परेशान हो जाओगे। तो लोन तब लें जब चुकाने में सक्षम हो। तो चलिए अब यहाँ देखिए आप दोस्तों, जैसे ही मैंने इस ऐप को ओपन किया, आप भी यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल के, नाम डाल के आप ओपन कर लेना, ठीक है, वो तो बेसिक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे जो ऐप को ओपन करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहाँ पे आपको कोने पे दिखाई देगा get instant loan, unlock loan of up to ten lakh. दस लाख का लोन यहाँ पे आप क्लेम कर सकते हैं, लेकिन आपका प्रोफाइल उतना अच्छा भी होना चाहिए। अगर आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हैं, प्रोफाइल आपको ज्यादा ठीक ठाक है, तो आपको तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार का लोन मिल जाएगा। जैसे कि हमारे सब्सक्राइबर को यहाँ पे चौंतीस हजार का लोन अप्रूव हुआ है। अब कैसे हुआ है तो स्टेप बाय स्टेप दिखाऊँगा। तो इसको हम क्लेम करने के लिए क्लेम नाउ पे क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। तो उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा, गेट इंस्टेंट लोन, ठीक है, अवेलेबल टेन लाख, और यहाँ पे आपको no paper back, no collateral required है, get amount into twenty four hours में आपके खाते में आ जाएगा। तो चलिए अप्लाई now पे क्लिक करके आगे बढ़ते तो आपके सामने यहाँ पे आ रहा है कि भैया स्टार्ट your loan application, यहाँ पे आपको क्या क्या चाहिए। देखिए अगर आप इंडिविजुअल हैं, आपके सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड है तो ये आपके लिए लोन प्रोवाइड करता है। आप खुद देख लो, सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड ही मांग रहा है इंडिविजुअल, ठीक है। यहाँ पे आपको कोई भी इनकम प्रूफ नहीं देना है, सिर्फ आधार और पैन देना है, ठीक है। अगर आप इंडिविजुअल हो यानी अकेले हो, अगर आपके पास बिजनेस है तो आपको यहाँ पे बिजनेस के हिसाब से आपको डॉक्यूमेंट देने, बिजनेस वालों को लोन प्रोवाइड करता है। जैसे कि आप नीचे देख सकते हैं Aadhaar card, PAN card, business document, GST, फसाई फसाई यानी क्या क्या जो भी हम लोग छोड़ देते हैं। तो आधार कार्ड पैन कार्ड है तो चलिए यहाँ पे हम इंडिविजुअल पे क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे अब हमें आधार नंबर डालना है, अपना नाम डालना है और आधार से मोबाइल लिंक होना चाहिए, उस पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के ये आधार कार्ड को वेरीफाई करेगा। तो चलिए इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं। आधार नंबर डाल के हम प्रोसेस पे क्लिक करते हैं और जो ओटीपी की प्रोसेस है वेरीफाई करने वाली उसको पूरा करते हैं। तो चलिए यहाँ पे आधार नंबर डाल के हम प्रोसेस पे क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे हमें अपना पैन कार्ड की फोटो क्लिक करके डालनी होगी, अपलोड करनी होगी। चलिए यहाँ पे पैन कार्ड का फोटो क्लिक करके अपलोड करते हैं। तो जैसा कि देख पा रहे होगे यहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर का फोटो बन के आ गया, उनका पैन नंबर लिख के आ गया, डेट ऑफ बर्थ लिख के आ गया और नाम भी लिख के आ गया। ऑटोमेटिक जो पैन की डिटेल्स है वो निकालनी है, ठीक है। अगर ये सब कुछ ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, प्रोसीड पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे, नहीं तो आप इसको री अपलोड भी कर सकते हैं अगर आपको लगता है कुछ डिटेल्स गलत आ गई है। तो यहाँ डिटेल्स सब कुछ ठीक है, तो यहाँ पे हम प्रोसीड पे क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। अब हमारी एप्लीकेशन प्रोसेस में है। अब यहाँ पे हमारा जो भी लोन अप्रूवल है कितना निकल के आता है पैन कार्ड के अकॉर्डिंग, CIBIL के अकॉर्डिंग, वो तो उसके लिए थोड़ा वेट करेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर को चौंतीस हजार का लोन का ऑफर निकल के आया उनके प्रोफाइल के अकॉर्डिंग, ठीक है। दस लाख का था लेकिन इनके चौंतीस हजार ही मिल रहा है, तो कोई यानी बहुत बड़ी अमाउंट है, ठीक है। तो चौंतीस हजार को अकाउंट में लेने के लिए आगे कई स्टेप और फॉलो करने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन और भी आ रहा है, इंक्रीज my loan amount. तो देखिए अगर आप इसको इंक्रीज करना चाहते हैं तो इन्होंने सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड लगाया था तो इनको चौंतीस हजार मिल रहा है। अगर ये स्टेटमेंट लगा देते हैं बैंक का लास्ट के छह आठ महीने कम से कम मांगेगा, तो यहाँ पे ये चौंतीस हजार से इनकी जो ये रकम है बढ़ भी सकती है, करीब बीस हजार पच्चीस हजार बढ़ जाएगी, होता है एक लाख तक भी मिल जाए। अगर ये बैंक का स्टेटमेंट लगा देते हैं तो नीचे लिख के आ रहा है इंक्रीज my loan amount. अगर इंक्रीज करना है तो बैंक का स्टेटमेंट लगाना पड़ेगा, अगर आप नहीं लगाएंगे तो आपको इतना ही आधार कार्ड पैन कार्ड पे जो भी होगा मिल जाएगा। तो चौंतीस हजार भी आधार कार्ड पैन कार्ड मिला, ये भी बहुत है। तो चलिए इसको छोड़ देते हैं, ये बताना था, अगर आप चाहें तो लगा सकते हैं। तो कंटिन्यू पे क्लिक करके इस लोन को लेने के लिए आगे की चीजों को फॉलो करते हैं। चलिए कंटिन्यू पे क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख पा रहे होंगे यहाँ पे चौंतीस हजार का लोन है पूरे चौबीस महीने के लिए यानी दो साल के लिए मिल रहा है। और यहाँ पे लोन अमाउंट को हम घटा बढ़ा भी सकते हैं, मिनिमम दो हजार से लेकर चौंतीस हजार के बीच में कोई भी अमाउंट सेलेक्ट करके हम उतना लोन ले सकते हैं और टेनो टाइम को भी घटा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिख के आ रहा है सैंक्शन अमाउंट चौंतीस हजार का लोन अप्रूव हुआ है, प्रोसेसिंग फीस लग रही है यहाँ पे छह सौ अस्सी और जीएसटी लगा के एक सौ बाईस रुपए और लग रही है। टोटल लगभग यहाँ पे 722 के आसपास, मतलब आठ सौ रुपए के आसपास लग रहा है, ठीक है ना। और प्री ईएमआई अप्रोक्स का हम कुछ काट रहे हैं, ये आठ सौ नवासी आठ सौ नब्बे रुपए कुछ काट रहे हैं, कट पीट के बत्तीस हजार तीन सौ आठ रुपया साठ पैसा अकाउंट में आएगा, ठीक है।
इस चीज को अभी मैं कैलकुलेशन भी करके दिखाऊंगा, साढ़े तीन सौ रुपए का ब्याज हमें किस हिसाब से लग रहा है वो भी दिखाऊंगा, ब्याज यहाँ नहीं लिखा है वो भी आपको दिखाने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे increase my loan amount increase करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप कर सकते हैं, अदरवाइज कंटिन्यू एप्लीकेशन पे करके आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे चार स्टेप और फॉलो करने हैं, आपको अपनी सेल्फी देनी है, अपना एड्रेस प्रूफ देना है और पर्सनल डिटेल्स और देनी है, जैसे कि आप, आप फीमेल है, मेल है, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, मेल आईडी क्या है, आपका नाम क्या है, कुछ डिटेल्स होंगी वो आपको देने पड़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको आखिरी में अपना अकाउंट नंबर देना होगा विद आईएफएससी कोड, आपका अकाउंट सही होना चाहिए। ये चारों चीजें देने के बाद आपको यहाँ पे लोन मिल जाएगा। तो चलिए चारों चीजों को हम कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमने शुरू की तीनों चीजें कंप्लीट कर ली हैं, हम इसको दिखाएंगे तो टाइम लगेगा। तो यहाँ पे हमने सेल्फी दे दी है, एड्रेस प्रूफ भी दे दिया है, पर्सनल डिटेल भी दे दी है। तो चलिए यहाँ पे अपना अकाउंट जो डिटेल है वो ऐड कर देते हैं जिसमें हमें पैसा चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना अकाउंट डिटेल्स डालना होगा, account holder name, account number, re account number और आईएफएससी कोड डालना होगा। आपका अकाउंट सेविंग है, करंट है, वो आप सेलेक्ट करके नीचे लिंक माई अकाउंट कर देंगे। लिंक माई अकाउंट का मतलब है यही अकाउंट जिसमें आपका पैसा आएगा, यही अकाउंट आपका ई मैंडेट में आपका लग जाएगा। ई मैंडेट मतलब ऑटोमेटिक जो किस्त है आपकी आपके अकाउंट से कट जाएगी। तो उसके लिए आपके पास डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड या नेट बैंकिंग होनी चाहिए। तो ठीक है, यहाँ पे हम डेट डाल देते हैं और नीचे लिंक माई अकाउंट पे क्लिक करके आगे की प्रोसेस को फॉलो करते हैं। अब यहाँ पे आपके सामने ई मैंडेट को रजिस्टर करने का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे कुछ स्टेप्स है उसको फॉलो करने होंगे। तो चलिए I understand पे क्लिक करके उस स्टेप को फॉलो करते हैं, ई मैंडेट को चालू कर। प्रोसेस चल रही है, थोड़ा वेट कर लेते हैं। और यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह की डिटेल्स आएंगी। यहाँ पे क्या करना है, आपको डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग जिससे भी आपको ई मैंडेट चालू करना है वो सेलेक्ट कर लेना। तो डेबिट कार्ड को सिलेक्ट करके हम जो है सबमिट पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। आप जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे थोड़ा वेट करते हैं हम, और यहाँ पे हमें जो है अपना एटीएम का डिटेल डालना होगा, ठीक है। हम यहाँ पे एटीएम डिटेल डाल के, एटीएम पिन डाल के, कैप्चा डाल के जो है सिक्योर लॉगिन पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। चलिए हम इसको करते हैं। आपके सामने कुछ ट्रांजैक्शन डिटेल्स आएंगी, फिर नीचे आपको जो है टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा, फिर आपको कंफर्म पे क्लिक करके आगे बढ़ना होगा। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, thank you using Kotak bank. Kotak bank में हमारी प्रोसेस चल रही है, आपको कुछ नहीं छोड़ना, ये ऑटोमेटिक अपने आप चलता रहेगा। ट्रांजैक्शन यहाँ पे जो है स्टेटस दिखा रहा है, ये प्रोसेस चल रहा है, कुछ सेकंड चल रहा है, वेट करेंगे, प्रोसेस चल रहा है। रीडायरेक्टिंग योर बैंक, बैंक में रीडायरेक्ट कर रहा है, थोड़ा वेट करेंगे ये जो है पूरा ई मैंडेट को सक्सेसफुली होने के लिए। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं हमारा ई मैंडेट सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है, ई मैंडेट कंप्लीटेड लिख के आ चुका है। अब हम प्रोसीड पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों जैसा कि स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे लिख के आ रहा है माई लोन डिटेल्स, तो तीन स्टेप बन के आ रहा है। तो माई लोन डिटेल्स जो पीडीएफ फाइल बन के आ रही है हमारा लोन एग्रीमेंट लेटर है, अगर इसको चाहिए तो आपको ओटीपी के माध्यम से ई साइन करना होगा। चलिए हम यहाँ पे ओटीपी डाल के ई साइन कर लेते हैं और लोन एग्रीमेंट लेटर को ले लेते हैं। ओटीपी डाल दिया है, सबमिट ओटीपी क्लिक कर देंगे, प्रोसेस चल रहा है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज आ चुका है, चौंतीस हजार का लोन हमें मिल चुका है। यहाँ पे लोन डिटेल्स आ गई है, यहाँ पे सोलह सौ सत्तानवे की ईएमआई है, टर्न टाइम चौबीस महीने का है और इंटरेस्ट रेट अठारह परसेंट का है। यहाँ पे पांच से सात दिन लगते हैं इस लोन को आने में, वैसे उससे पहले ही आ जाता है, समय दिया हुआ है, पांच से सात दिन लग जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमको लोन मिल चुका है, यानी हमारे सब्सक्राइबर को लोन मिल चुका है। तो चलिए मैं आपको बैंक का प्रूफ भी दिखा देता हूँ, फिर आपको कैलकुलेशन भी करके दिखाऊँगा साढ़े तीन सौ का ब्याज कैसे लग रहा है। तो दोस्तों जैसा कि आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे पेमेंट रिसीव हो चुका है, अकाउंट में जो है बत्तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस रुपए आ चुके हैं। चौंतीस हजार के लोन का जो कट पीट के जो आया है वो बत्तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस आया है। I I F L finance जो एनबीएफसी इस लोन ऐप की, उसने ये पैसा दिया है। आपके सामने पूरा प्रूफ है, आप खुद चेक कर सकते हो। बत्तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस रुपए अकाउंट में आ चुके हैं। ये बैंक का मेल है, बैंक की तरफ से आया है। ऊपर लिखा भी है बैंक अलर्ट कोटक महिंद्रा, कोटक महिंद्रा का ये पूरा स्क्रीनशॉट है, आप खुद चेक कर लो, ठीक है ना। और आप ऐप के अंदर भी चेक कर सकते हैं, यहाँ पे दिखा रहा है लोन अमाउंट चौंतीस हजार सोलह सौ सत्तानवे की ईएमआई है, इंटरेस्ट अठारह परसेंट है, चौबीस महीने के लिए दिया गया है और हर महीने की तीन तारीख को ऑटोमेटिक अकाउंट से सोलह सौ सत्तानवे की ईएमआई कट जाएगी, जो कि हमने ई मैंडेट चालू किया है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ से लोन ले सकते हैं। अब ये ऐप है कौन सी, ऐप का नाम रिवील करता हूं, फिर आपको बताता हूं ब्याज के बारे में। तो दोस्तों ये ऐप है my money business personal loan. ये बिजनेस लोन भी देती है, पर्सनल लोन भी देती है, जैसा कि मैंने दिखाया, आप क्लेम कर सकते हो। इसके एक मिलियन प्लस डाउनलोड्स हैं, ठीक है। अबाउट इस ऐप में जाओगे, यहाँ पे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, काफी इजीली तरीके से समझाया हुआ है। यहाँ पे आपको आधार कार्ड पैन कार्ड लगा के आसानी से लोन मिल जाएगा, ठीक है। ये एनबीएफसी आरबीआई अप्रूव्ड है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप चेक कर सकते हो। ऑफर्ड बाय आईआईएफएल फाइनेंस दिया हुआ है, ठीक है। और काफी अच्छी ऐप है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ से आप आधार कार्ड पैन कार्ड पे लोन ले सकते हो, मैंने आपको प्रूफ दिखा दिया। अब मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पे ब्याज का प्रूफ। देखिए यहाँ पे जो है चौंतीस हजार का लोन था, कट पीट के अकाउंट में कितना आया बत्तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस। तो यहाँ पे चौंतीस हजार माइनस बत्तीस आठ सौ अट्ठाईस कर लेते हैं तो ग्यारह सौ बहत्तर रुपए कट के इतना अमाउंट आया, यानी ग्यारह सौ बहत्तर रुपए हमें पे करने हैं, तो ग्यारह सौ बहत्तर ये इसको याद रखना। अब सोलह सौ सत्तानवे रुपए हमें चौबीस माह तक देने, चौबीस की ईएमआई है, तो यानी चालीस हजार सात सौ अट्ठाईस का रिपेमेंट करना है, ठीक है। तो इसमें से हम जो है माइनस करेंगे, टोटल माइनस करते हैं बत्तीस आठ सौ अट्ठाईस को, ठीक है। यहाँ पे जो हमें कट पीट के जो अमाउंट आया वही आया है, तो भैया कट पीट की जो आया वो भी हमें पे करना है, तो टोटल यहाँ पे आठ हजार लगभग बैठ रहा है, खुद देख लो आप, आठ हजार बैठ रहा है। और ब्याज हमें यहाँ पे किसे कितना देना है, छह हजार का ब्याज देना है, ठीक है। अगर हम टोटल देखें, टोटल भागा चौबीस, ये तो तीन सौ तीस ही बैठ रहा है, मैं तो साढ़े तीन सौ जोड़ के चल रहा था मोटा मोटा, तो तीन सौ उनतीस रुपए यानी तीन सौ तीस रुपए आपको हर महीने देना है। आप खुद देखो चौंतीस हजार का लोन चौबीस महीने के लिए, और ईएमआई कितनी सस्ती है, मतलब कितनी कम है, सोलह सौ सत्तानवे की, और सिर्फ छह हजार एक्स्ट्रा पड़ रहे हैं। दो साल भी तो यूज कर रहे हो, साल भी तो देखो दो साल, तो बहुत अच्छी ऐप है। यहाँ पे आप कम ब्याज में लोन ले सकते हैं, वो भी लो CIBIL पे। लो CIBIL का भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो आप अबाउट अस में आना, तो देखो यहाँ पे देखो साफ साफ दिया हुआ है, देखो ये दिखा हुआ है must have credit score of more than साढ़े छह सौ, साढ़े छह सौ से प्लस होना चाहिए, और लास्ट के आठ महीने का बैंक का स्टेटमेंट लगा देते हो तो आपकी लिमिट इंक्रीज हो जाती है, जैसा कि मैंने आपको ऐप के अंदर दिखाया। आप वो मत लगाओ, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन साढ़े छह सौ के CIBIL पे लोन मिल जाता है। ये यहाँ पे खुद आपने प्रूफ देख लिया, ये है पूरी ऐप की सच्चाई, मैंने आपको दिखा दिया। आधार कार्ड पैन कार्ड है, बिना इनकम प्रूफ के साढ़े छह सौ के CIBIL पे आपको लोन प्रोवाइड करती है, दस लाख तक का क्लेम कर सकते हो, इससे अच्छी ऐप कोई नहीं मिलेगी। अगर आपको यहाँ से लोन नहीं मिलता तो आपको ऐप सजेस्ट करूंगा ट्रू बैलेंस, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां पे आधार कार्ड पैन कार्ड लगा के एक हजार से लेके बीस हजार तक का लोन आसानी से ले सकते हो। वहां पे भी कोई इनकम प्रूफ नहीं देना है, आरबीआई अप्रूव्ड है।
पचास मिलियन डाउनलोड्स है। मैं लीगल पार्टनर हूँ, मिल जाएगा। लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, मेरे लिंक से ट्राई करो, आपको आसानी से लोन मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है पूरी बात समझ में आ गई। कोई दिक्कत है, कोई समस्या है, legalnotice आ रहा है, घर पे एजेंट आ रहे हैं, बैंक वाले परेशान कर रहे हैं, कुछ भी दिक्कत है आप मुझे कमेंट करो, आपकी पूरी हेल्प करूंगा, मेरी टीम आपको पूरी हेल्प पहुंचाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दोस्तों इसी के साथ मैं चलूंगा। जाने से पहले हमेशा की तरह चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, सत्यमेव जयते।